नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। झाड़ू बदलेगा दुर्भाग्य, Dhanteras दीपावली के दिन पैसा खुद चलकर आएगा। दोस्तों, आप सभी लोगों को Dhanteras और दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे झाड़ू बदलेगा आपका दुर्भाग्य। दीपावली और Dhanteras की रात को आपको एक नई झाड़ू यहाँ रख देनी चाहिए। दोस्तों, निश्चित तौर पर आपकी किस्मत चमक जाएगी, माँ लक्ष्मी जी की कृपा बरसेगी और साथ ही साथ आपको अपने घर के अंदर धन के मामले में खूब बढ़ोतरी होगी। दोस्तों, Dhanteras और दीपावली के दिन पूजन किए जाते हैं माँ लक्ष्मी जी का और झाड़ू का विशेष महत्व होता है इस दिन, क्योंकि हम Dhanteras के दिन झाड़ू को खरीदते हैं और दीपावली के दिन झाड़ू की पूजा करते हैं। साथ ही साथ जो व्यक्ति झाड़ू के साथ किसी प्रकार का उपाय करता है उसके जीवन के अंदर, उसके घर परिवार के अंदर कई तरह के फायदे मिलते हैं। इसी वजह से आज हम आपको बताएँगे ये उपाय कि आखिर Dhanteras दीपावली के दिन आखिरकार झाड़ू का क्या महत्व रहता है। झाड़ू को साक्षात माता लक्ष्मी का रूप माना गया है, जो कि आपके घर के अंदर से दरिद्रता रूपी कचरे को हटाता है। झाड़ू स्वच्छता को बरकरार रखता है, घर के अंदर सकारात्मक ऊर्जा को बनाए रखता है। इसीलिए दीपावली की रात को झाड़ू का पूजन किया जाता है। Dhanteras को हम खरीदते हैं और दीपावली के दिन झाड़ू का पूजन करते हैं। जैसे माँ लक्ष्मी जी का जब पूजन करते हैं तो उसी के साथ झाड़ू को भी रख कर वहाँ पर पूजन करना चाहिए। झाड़ू को भी दीपावली के अंदर शामिल किया जाता है। इसलिए आप क्या करें, घर के वास्तु को सही करने के लिए, घर के अंदर धन का आगमन करवाने के लिए, घर के अंदर देवी देवताओं को प्रवेश करवाने के लिए आपको एक नई झाड़ू Dhanteras के दिन लाकर आपको दीपावली की रात यहाँ पर रख देना चाहिए। निश्चित तौर पे आपकी फूटी से फूटी किस्मत भी चमक जाएगी, पैसा खुद चल कर आएगा, जीवन खुशियों से धन से भर जाएगा और साथ ही साथ माता लक्ष्मी कृपा से आपके घर परिवार में बनी रहेगी। तो आइए जानते हैं झाड़ू का उपाय कि आखिर आपको करना क्या है। दोस्तों, सबसे पहले आप क्या करें, जैसे कि आप दीपावली की पूजा करते हैं माता लक्ष्मी जी की, तो दीपावली की सामग्री लाते हैं, उसी प्रकार आपको एक नई झाड़ू खरीद कर लेकर आना है। हालाँकि Dhanteras का दिन बहुत श्रेष्ठ रहता है नई झाड़ू लेकर आना, और दीपावली के दिन इस झाड़ू की पूजा करना तो बहुत लाभ होता है। अब क्या करें, उस नई झाड़ू को लेकर आप आएँ, दीपावली के दिन भी लेकर आ सकते हैं और उससे आपको अपने घर के अंदर काम में लेना चाहिए। उससे पहले आपको झाड़ू को नहीं निकालना चाहिए, क्योंकि इसकी पूजा करनी है आपको। ध्यान से आपको, यानी इस बात का ध्यान रखना, वीडियो को बड़े ध्यान से देखना।
अब क्या करें कि इस झाड़ू को लेकर आए और उस झाड़ू को आप लक्ष्मी पूजा में इसे शामिल करें। उसके बाद कुमकुम आदि की सहायता से जब आप दीपावली की पूजा कर रहे होते हैं तो आपको इस झाड़ू के ऊपर तिलक लगाना है चाहिए और उसी समय आपको एक लाल धागा भी लेकर आना है और झाड़ू को इस लाल कलावे के धागे से आपको बांध देना है। लाल धागा लेकर आइए, उसको बांध दीजिए। उसके बाद अब क्या करें, आपको जो भी यानी कि इसमें फूल है, थोड़े से अक्षत हैं, थोड़े से आप इसमें गंगा जल छिड़क दें, लाल पुष्प छिड़क दें और थोड़े से अक्षत साबुत चावल छिड़क दें और फिर आप गंगा जल थोड़ा सा छिड़काव कर दें, थोड़ी सी हल्दी या फिर कुमकुम से जैसा कि हमने कहा कि टीका जरूर लगाइए। फिर आप अपनी मनोकामना बोलिए और माता लक्ष्मी जी का स्मरण करिए। आपको जो बोलना है, जो आपकी मनोकामना है, उसके साथ ही माता लक्ष्मी से प्रार्थना करनी चाहिए। फिर इस झाड़ू के माध्यम से आप यानी कि अपने घर में जैसे प्रवेश करें, साथ माता लक्ष्मी यानी कि प्रार्थना करें कि आप इस झाड़ू के माध्यम से हमारे घर में प्रवेश करिए। साथ ही साथ जो दरिद्रता रूपी परेशानी है घर से के अंदर जो वास्तु दोष है वो दूर हो जाए, ये प्रार्थना करिए माता लक्ष्मी से। और ओम श्री महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का जाप आपको 108 बार या 21 बार जरूर करना है। मंत्र जाप करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से इस मंत्र का जाप करें। फिर आप क्या करें कि इस झाड़ू को दीपावली की रात यानी कि आपको वहीं पर माता लक्ष्मी जी के पास पूजा स्थान पर ही इसे रहने दें, वहीं पर रख दें। जहां पर पूजा स्थान है माता लक्ष्मी के पास वहीं पर इस झाड़ू को रख दें। देखिए ध्यान से, वीडियो को बड़े ध्यान से सुनना। आपको झाड़ू को पूजा स्थान पर अपने घर पे रख देना है। आपको ये काम अपने घर पर ही करना है ताकि इस झाड़ू के अंदर सकारात्मक प्रवेश, ऊर्जा प्रवेश करे, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद भी बना रहे इस झाड़ू पर। ऐसा करने के बाद जो पुराना झाड़ू है उसे अपने घर से बाहर रख दें। दीपावली की रात को नकारात्मक ऊर्जाएं बाहर हो जाएंगी, यानी कि जो पुराने झाड़ू हैं, टूटे फूटे झाड़ू हैं, आप उसे बाहर कर दें। तो नई झाड़ू को आप पूजा स्थान पर रख देंगे। फिर अगले दिन इस झाड़ू से पूरे घर की यानी कि रसोई घर से शुरुआत करिए साफ सफाई करने की और पूरे घर की सफाई करिए। फिर देखिए कैसे चमत्कार होता है। पूरे घर की गंदगी निकाल दीजिए। आपके घर में माता लक्ष्मी जी नित्य निवास करेंगी। माता लक्ष्मी दौड़ी दौड़ी चली आएंगी। माँ लक्ष्मी कृपा से कभी भी धन की कमी नहीं होगी। जीवन भर आपको धन का अभाव नहीं होगा और लाभ होगा। साथ ही साथ माँ लक्ष्मी कृपा भी बरसती रहेगी। तो इस प्रकार से दीपावली के दिन आपको ये झाड़ू का उपाय करना है। वैसे तो आप साधारण रूप से भी कर सकते हैं। आप जैसे कि Dhanteras के दिन जब झाड़ू लेकर आते हैं तो दीपावली के दिन आपको झाड़ू को क्या करें कि माता लक्ष्मी के पास आप रख दें, साधारण तरीके से भी पूजा करें। और अगर आप सामर्थ्य नहीं है पूरी तरह से पूजा करने का तो आप इस झाड़ू पे थोड़ा सा गंगा जल का छिड़काव करें, थोड़े से चावल, थोड़े से आप हल्दी का टीका लगाएं। और अगर आपके पास पुष्प है तो ठीक है, नहीं पुष्प है तो आप चावल के छिड़काव करने के बाद फिर माता लक्ष्मी से प्रार्थना करें और इस झाड़ू को।
वहीं पर रहने दें, यानी कि आप अपने पूजा स्थान पर ही इस झाड़ू को दीपावली के रात रहने दें और फिर इसे अगले दिन अपने पूरे घर की सफ़ाई करें तो बहुत लाभ होता है। वैसे तो झाड़ू को किसी को नहीं देना चाहिए। दीपावली के दिन कोई मांगने आए झाड़ू तो भूल कर भी ना दीजिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। झाड़ू को कभी किसी को नहीं देना चाहिए, भूल कर भी नहीं तो आपके घर से लक्ष्मी दूसरों के घर में चली जाएगी। तो Dhanteras हो या फिर दीपावली हो, झाड़ू किसी को ना दें। और झाड़ू को जब आप लेकर आइए, जैसे कि बाहर से लेकर आएंगे, जब बाजार से लेकर आए, तो इस बात का ध्यान रखिए कि झाड़ू को आप उत्तर या पश्चिम दिशा की ओर ही रखें। जब आप जैसे कि दीपावली के दिन पूजा करेंगे तो उससे पहले आप झाड़ू लेकर आएंगे तो आपको उत्तर पश्चिम दिशा की ओर इसे ढक करके रखना है, किसी दूसरे बाहरी लोगों को नज़र ना आए, इस बात का ध्यान रखना है। जैसे जब बाहर से झाड़ू लेकर आएंगे तो इसे आप अपने घर में उत्तर पश्चिम दिशा की ओर रखें और ढक कर रखें, कोई कपड़े वगैरह से या फिर किसी बर्तन वगैरह से ढक दें, किसी बाहरी लोगों के नज़र में ना आए, इतना ध्यान रखिएगा। फिर आप इस झाड़ू की पूजा करें, पूजा स्थान पर रखें, फिर आप अगले दिन इसका प्रयोग करें। माँ लक्ष्मी कृपा से आपके घर में धन धान की बरसात होगी, गरीबी और यानी कि गरीबी तो मिटेगी, साथ ही साथ ये झाड़ू आपके दुर यानी कि भाग्य को बदलेगा और जीवन में सुख समृद्धि आएगी। कभी भी आपको दुर्भाग्य का सामना नहीं करना पड़ेगा। झाड़ू बदलेगा दुर्भाग्य और दीपावली Dhanteras में पैसा खुद चलकर आएगा अगर आप ऐसा ये उपाय करते हैं। अगर ये उपाय करते हैं, इस तरह से आप झाड़ू का प्रयोग करते हैं तो माता लक्ष्मी खुद चलकर आपके घर में आएंगी और आपके घर में नित्य निवास करेंगे। पूरे साल धन की बरसात होगी, पैसों की कमी नहीं महसूस होगी, पैसों की आमदनी बढ़ती चली जाएगी, घर में सुख समृद्धि का वास होगा, घर में चारों दिशाओं से पैसे के आगमन बढ़ते चले जाएंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से आप झाड़ू का प्रयोग जरूर करें। दीपावली के दिन, Dhanteras के दिन करें तो माता लक्ष्मी कृपा से गरीबी आपके घर से तत्काल मिट जाएगी। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा। अगर सच्चे भक्त हैं माता लक्ष्मी से तो इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी।